कि आज हम बनाएंगे काना जी के लिए दुपट्टा यह पटका इसके लिए मैंने एक सुई ली है और इसमें वाइट दागा पिरोया है अब हम एक कैची लेंगे और इसमें इस तरह से इसको रेड और यालो जो दागा है उसको इस तरह से सेट कर लेंगी यह मैं आपको बता और बारीक दोरों तरह के लिए हैं और यह लटकन मैंने बाहर की तरफ लगाने के लिए लिए है और जब जो सबसे बारीक मोती हैं वो मैंने बीच की तरफ लिए हैं तो मैं इस तरह से पैटरन बनाती जाओंगी यह काफी अच्छा पैटरन लगता है ये देखिए बहुत प्यारा से पैटरन हमारा तैयार हो गया है ये देखिए मैं आ। इना आधे दुपट्टा तैयार कर लिया है। इनका काना जी का और बाकि जो मैं इस तरह कि बीच में मोटि पि रोने के बाद वैसा कि वैसा वापिस pattern बना कर ले लूँगी अब मैंने ये जो red और yellow धागा है इसको मैं इस तरह से fold करते जाओंगी मैंने ये लंबाई में काफी सारा लिया है और इसको मैं 2-3 बार fold करूँगी तो काफी मोटा ये लटकन के तरह का बन जाएगा ये देखिए इस तरह से आप fold करते जाएंगे आप कहेंगे तो मैं ये अलग से आपके लिए वीडियो बना दूँगी कि मैंने किस तरह से इसको बनाया है ये देखिए अब मैं एक बार fold करूँगी ये इस तरह से fold करने के बाद हम इसको cut कर लेंगे और cut करने के बाद यह देखिए मैंने इस तरह से fold किया है और अब मैं इसको cut कर लूँगी कैसी से उपर के तरफ से हमेरी करना है नीचे से ही करना है इसको यह देखिए यह अलग से हो गए हैं और उपर से हम इसको सुई धागे से उसमें सेट कर देंगे जो हमने दूपट्टा या पटका बनाया काना जी का तो यह देखिए हमने इस तरह से इसको finishing भी देनी है तो पहले हम इसको सुई धागे से इसको attach कर लेंगे दूपट्टे के साथ यह मैंने काफी बार आपको इस तरह से सेट करना बता दी है पहले माला भी मैंने इस तरह से सेट किया था पर अब मैंने इसकी जो लटकन है काफी मोटी बनाई है पहले मैं ओनली दो या तीन धागे लिए थे माला में और यह जो है वो एक मोली के तरह का धागा नहीं होता थोड़ा सा शाइनिंग वाला धागा है तो बहुत ही प्यारी सी हमारे ये दोपट्टा कानजी का तयार हो जाता है देखने में बहुत सुन्दर है और काफी इजी वे में हमारे घर पर ही तयार हो जाता है